अगर आपको ध्यान में होगा तो हम लोग कर रहे हैं चैप्टर नंबर 3 या डिपेंडिंग बाइफ BMS वालों को ये चैप्टर का नंबर अलग होगा बड़ चैप्टर का नाम जो है तिस क्म्यूनिकेशन एट वर्क प्लेस में सबसे पहले हमने इंट्रोड़क्षन डिसकस किया उस इंट्रोड़क्षन के बाद हमने ताइप्स ऑफ चैनल ऑफ क्म्यूनिकेशन डिसकस किया है उसमें formal channel है informal channel है उनके merits, demerits, upward, downward communication, horizontal communication, diagonal communication और informal में grape wine ये सारा सब कुछ चर्चा कर लेने के बाद हम लोगों ने methods of communication भी start किया था इस methods of communication में दो classification है एक है verbal और दूसरा है non-verbal इसमें verbal वाला हिस्सा हम discuss कर चुके हैं इस verbal communication में मैं आपको याद करवा देता हूँ verbal communication I told you is the communication in which we make use of words and languages जब मैं communicate करने के लिए शब्दों का और भाशा का प्रयोग करता हूँ तो उसे verbal communication कहते हैं अब ये जो भाशा या शब्द मैं इस्तमाल कर रहा हूँ ये अगर मैं जुबानी कहता हूँ तो then it becomes oral communication और अगर मैं लिख के करता हूँ तो then it becomes a written communication तो verbal के दो हिस्से है oral और written oral में face to face आपने सामने भी हो सकता है ये टेलीफोन के उपर भी हो सकता है ये सारा हमने चर्चा किया इसमें oral communication के factors sorry verbal communication को influence करने में factors उनके characteristics oral communication उसके advantages and disadvantages face to face communication लास्ट लेक्चर में हमने written communication के बारे में discuss किया था कि रिटन communication के importance या advantages क्या है और limitations क्या है आज उससे आगे we will be moving on to non-verbal communication that is our next topic कि ये non-verbal communication क्या है well non-verbal communication वो होता है जिसमें मैं communicate करने के लिए शब्दों का या भाषा का प्रयोग नहीं करता हूँ I do not make use of words and sentences बलके किसी और तरीके से मैं अपनी बात सामने वाले तक पहुचाने की कोशिश करता हूँ so non-verbal communication जो है it is communication without the use of words, sentences and languages सर्फ बिना शब्दों के बिना भाषा के प्रयोग किये हुए आप कैसे communicate करोगे तो well non-verbal communication के various elements है इन various elements में body language के जरिये body language के जरिये हम सामने वाले को communicate कर सकते है well expressions चहरे के हावाव से हम communicate कर सकते हैं posture के जरिये dress and grooming के जरिये हम communicate कर सकते हैं apart from that और भी कई ऐसे तरीके हैं जिनके जरिये सामने वाले को कुछ कहा जा सकता है इस non-verbal communication में take my example itself कि जब मैं आपके साथ communicate कर रहा हूं तो मैं शब्दों का तो प्रयोग करी रहा हूं लेकिन इन शब्दों के प्रयोग के साथ-साथ आप देखेंगे कि मैं यूई खड़ा नहीं हूं कि मैं आपको ऐसे ही खड़े रहे करके बोल रहा हूं मैं यहाँ पर stage पे मोह कर रहा हूं मेरे हातों के action, मेरे चहरे के how-wow मेरे आके छोटी बड़ी होना मेरा tone, volume इन सब में बदलावाता है और इन सब के जरिये मैं आपका ध्याना करशित करने की कोशिश करता हूं आपको अपनी बात पहुंचाने की और समझाने की कोशिश करता हूं तो बिना शब्दों के इस्तमाल कि ये जो communication होता है that is non-verbal communication बिना भाशा के प्रयोग, बिना शब्दों के प्रयोग के वर्बल कम्यूनिकेशन को सप्लिमेंट करता है non-verbal communication याने जब हम कम्यूनिकेट करते हैं वर्बल कम्यूनिकेशन उस वक्त ये जो हातों का मुमेड है, फेशन एक्स्प्रेशन है ये सारे सब कुछ सप्लिमेंट करते हैं वर्बल को like when I communicate 65% is verbal sorry, 55% is verbal and 45% is non-verbal याने के 100% communication में 55% शब्दों का और भाशा का इस्तमाल होता है और बाकी का 45% body language के जरीए eye contact के जरीए facial expressions के जरीए sound है, volume है, pitch है, tone है dressing है इन सारी चीजों के जरीए हम सामने वाले को अपनी बात कहने की कोशिश करते हैं basically इस non-verbal communication में एक बहुत बड़े स्तर पर आता है body language क्या आता है body language ये एक ऐसी भाशा है जिसमें हम अपने body के movements के जरीए सामने वाले को कुछ कहने की कोशिश करते हैं हम किस तरह से चलते हैं, कैसे खड़े रहते हैं किस तरह से हम उठते बैठते हैं हमारे हाथ पेर के movements कैसे है किसके ओपर एक scientific study किया गया है और एक विज्ञान या science डेवलप किया गया है तरह साइंटिविक स्टड़ी और बोडी लेंगवेज इट इस नोन एस काइनेसिक्स उसको क्या कहते हैं उस साइंस को हम काइनेसिक्स कहते हैं आपने देखा होगा जब अलग-अलग देश के प्रधान मंत्री मिलते हैं या राष्ट्र अध्यक्ष एक दूसरे से मिलते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे मीडिया वाले मौझूद होते हैं जो इनकी तस्वीरे खैसते हैं कि विमालो नरेंद्र मुदी अगर United States of America गया और वहाँ पर उसने वहाँ के President के साथ मुलाकात करी तो बहुत सारे मीडिया वाले होंगे अब ये मीडिया वाले जब पिक्चर क्लिक करते हैं उस वक्त ये दोनों ने था यानि के USA का President as well as Prime Minister of India किस तरह से वेरोग एक दूसरे के साथ हाथ मिलाते हैं कैसे एक दूसरे के कंदों को थपताते हैं ये सारी body language बहुत कुछ कहती है इट डिस्क्राइब्स मेनी थिंग्स बेसिकली इट डिस्क्राइब्स दे इंटर पर्सनल रिलेशन्शेप कि हमारा सामने वाले व्यक्ति के साथ किस प्रकार का व्यक्तिगत रिष्टा है ये body language से पता चल जाता है यानि कि दोस्त से जब मिलता हूँ तो दोस्त के कंदे पर हाथ रख देता हूँ बॉस को मिलूँगा तो बॉस के कंदे पर हाथ नहीं रखूँगा body language अलग-अलग लोगों के साथ रिष्टे कैसे हैं उसको समझाती हैं और जिस प्रकार से हम जिन के साथ जैसे रिष्टे रखते हैं उसी के साथ हम वैसा ही body language भी रखते हैं so that scientific study on body language is known as kinesics it's a very important science see throughout the day हम बहुत सारी लोगों को देखते हैं उन्हें observe करते हैं कि वो किस तरह से कैसे चलते हैं उठते हैं बैठते हैं और ये बात उनकी personality को उजागर करता है characteristics क्या है विशेष्टा क्या है non-verbal communication की तो sir non-verbal communication की सबसे पहली विशेष्टा है it involves a sign language इसमें हम sign language का इस्तमाल करते हैं शब्दों का प्रयोग की ज़रूरत नहीं पड़ती है signs काफी होते हैं जैसे अगर एक simple सा आपको example देता हूँ RTO वाले ने सड़क के शुरुआ पॉर्णर पे इस तरह से P लिखा है बोर्ड के उपर और P लिखने के बाद ऐसे उन्होंने क्रॉस कर दिया इसका मतलब है non parking याने के यहां पर parking allowed नहीं है नो parking है यदि अगर इस तरह से एरो बनाया जाता है और एरो बनाने के बाद उस पे क्रॉस मार दिया जाता है तो शब्दों की आवशक्ता नहीं बढ़ती है इस इस एरो को बना करके क्रॉस कर दिने का मतलब होता है नो entry याने के इस गली में या इस सडक में आप अपनी गाड़ी नहीं ले जा सकते सो हम इसमें साइंस का इस्तमाल करते हैं पिक्चर्स का इस्तमाल करते हैं पोस्टर्स का sound का इस्तमाल किया जाता है color का इस्तमाल किया जाता है communicate करने के लिए traffic signal अगर आप देखेंगे तो उसमें लाल, पीला और हरा तीन color है लाल का मतलब है आपको रुकना है हरे का मतलब है आपको जाना है yellow का मतलब है सावधानी से धीरे धीरे प्रोसीड करना है So non-verbal की सबसे पहली खासियत यह है कि इसमें हम भाशा का प्रयोग नहीं करते हैं बलके भाशा के अलावा जितने भी दूसरे तरीके हैं अब उसमें science हो सकते हैं, pictures हो सकते हैं, poster हो सकते हैं body language हो सकता, expressions हो सकते हैं, posture हो सकता है, gestures याने के इशारों इशारों का भी हम इस्तवाल करते हैं आप और आपके friend exam के लिए जा रहे हैं, दोनों की classroom अलग अलग है तो जब आप class में दाखिल होते हैं, तो दोस्की तरफ देख करके इस तरह से आप अंगूठा दिखाते हैं ये जो अंगूठा आप उसको दिखाते हैं, इसका मतलब आप उसको wish करने हैं, best of luck ठेंडा दिखाना नहीं है, ये अंगूठा दिखाने का मतलब है, best of luck whatsapp में भी आजकल हम लोग शब्दों का प्रयोग बहुत कम इस्तमाल करते हैं, आजकल बहुत सारा communication तो उस smiley वाले हिस्सें से ही हो जाता है, जिसमें आपको बहुत सारे निशान दिये गए हैं जिनका आप इस्तमाल किसी को हाई बोलना है, तो आप उन smiley वाले section में चले जाए, उदर एक लड़का और एक लड़की ऐसा हाथ करके दिखेंगे इसका मतलब आप हाई बोल रहे हैं, बरबर है, so that is, involves assigned language, pictures, posters and various other means for the purpose इसमें हम भाशा का प्रयोग नहीं करते हैं, नंबर दो, used to perform specific functions देख, non-verbal communication के जरीए हम कुछ मतलब पूर्ण functions परफॉर्म कर सकते हैं, जो के हम शब्दों के द्वारा कई बार नहीं कर पाते हैं मेरे लिए बहुत difficult है, कि अगर किसी relative की, किसी जान पैचान वाले की death हो जाए, तो मैं उसको संबेदना प्रकट करनी के लिए क्या बोलूं, क्या लिखूं many a times it becomes difficult to express yourself in words, ऐसे में मैं non-verbal communication के जरीए जो है, मैं express कर सकता हूँ, I can show my expressions whatever है, I can show my feelings मैं अपने expression तूँ, अपने feelings, अपने like you can say emotions non-verbal के जरीए communicate कर सकता हूँ, so अगर मान लीजिए, किसी friend के घर पर किसी की death हो गई है, और मैं जाता हूँ, तो मैं कुछ बोलता नहीं हो उस friend से सिर्फ हाथ मिलाता हूँ, उसके कंदे पर हाथ रखता हूँ, या हो सकता है कि बहुत close friend होगा, तो मैं उसको गले लगा लेता हूँ और इस तरीके से मैं अपने आपको express कर देता हूँ, अपने emotions, हम अपने emotions को दर्शाते हैं, हमारा facial expressions, हमारे emotions को बताता है हमारे gestures, हमारा जो eyes है, यह हमारी feelings को दर्शाता है, so it is used to perform specific functions, number 10, inexpensive and speedy means है अगर face to face communication कर रहे हैं, तो face to face communication में बहुत तेजी के साथ, और बिना किसी cost के involvement के, I can give my message to the other person, so there is no cost, अरे, facial expression में किसी की तरफ देख के smile करने में कुछ पैसा लगता है क्या है, नहीं लगता है, अगर आप किसी को कोई आप से रास्ता पूशता है कि में मेरे को जोगेश्वरी वेस्ट जाना है, कैसे जाओ, मैं उसको कुछ नहीं बोलता है, काली बोलता हूं, इधर से जाओ, इसमें कुछ पैसा लगा क्या नहीं, काम भी जटपड हो जाता है, अपना पूर्सपीडपीड इसनो कौस्ट एंडु नो यू can say, वेस्टौन आप कोई फटा फट हो जाता है, जटपड हो जाता है, विकली हो जाता है, आप से जब्सक्षाम ए बोलता खहा, तो उसने कपड बोलता है इसक्षाम ए बोलता है, है गेस्चर्स या इशारे हैं इनके जरीए हम आपस में एक दूसरे के साथ वियक्तिगत रिष्टों को बना भी सकते हैं और मेंटेल भी कर सकते हैं कि किसी के तरफ देखके स्माइल करना यह एक रिष्टे की शुरुआत है और इसी तरीके से जब आप फ्रेंड्स रेगुलर बेसिस पे मिलते हैं तो आप हाई हलो भी नहीं करते हैं गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग भी नहीं करते हैं शब्दों का इस्तमाल की जरुवत ही नहीं बढ़ती है एक हैंडशेक कर लेना अरे किसी व्यक्ति को अच्छे रिष्टे बनाने के लिए और मैंटेन करने के लिए शब्दों की आवशक्ता नहीं है कुंगे और वहरे लोग भी अच्छे डिलेशन्स डिवलप करते हैं और मैंटेन करते हैं तो इस नॉन वर्बल कम्यूनिकेशन हैं तो इस्टैबलिशन मेंटेन इंटर पर्सनल रिलेशन्स नंबर पांच आता है एड इन बिल्दिंग कॉर्परेट इमेज एड का मतलब है एड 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 वर्बल कम्यूनिकेशन के साथ साथ नॉन वर्बल कम्यूनिकेशन के कई ऐसे तरीके हैं जिनका इस्तमाल अगर किया जाए तो कंपनी की इमेज को इंप्रूव किया जा सकता है सो कॉर्परेट इमेज जो है इट कैन भी इंप्रूवड एन मेंटेंड त्रू नॉन वर्बल कम्यूनिकेशन नंबर चे है प्रोवाइड से स्कॉप फॉर फीडबैक देख इसमें फीडबैक का स्कॉप है मतलब ऐसा नहीं है कि शब्दों के जरीया अगर कम्यूनिकेशन कर रहे हैं तो ही फीडबैक हो सकता है बीना शब्दों के इस्तमाल के भी जब हम कम्यूनिकेशन करते हैं तो फीडबैक मिलता है एक सिंपल सा एक्जाम्पल कि आप अपनी बिल्डिंग की सीडियों से उतर रहे हैं या लिफ्ट में जा रहे हैं और कोई आपका पडोसी जो आपकी बिल्डिंग में रहता है अमना सामना हो गया आप उसको दिखके स्माइल करते हैं तो वो भी डिटर्न में तूरंत आपक पूछा कैसा है कि सामने वाला भी शब्दों का प्रयूब नहीं करते हैं ऐसे गर्दन हिला देता मतलब मजे गए कि आपने पूछा कैसा है कि उसने कहा मज़े गए कि सो देट इस वोट इसकी इसमें फीड़बैक है आपने किसी की तरफ इशारा करके खाला खाया आप शब्दों का इस्तमाल नहीं करें आपने मुझा खाना खाया उसने कहा खा लिया और लास्ट जो है यह इस इफेक्टिवनेस डिपेंड्स ओन अटेंटिवनेस ओफ रिसीवर कितना आपकी तरफ ध्यान देता है उसके उपर इसकी इफेक्टिवनेस डिपेंड करते हैं क्यों क्योंकि इसमें हम शब्दों का प्रयोग नहीं कर रहे हैं इसमें body language होती है expressions होते हैं इसमें gestures होते हैं यानके इशारे हैं अगर सामने वाला ध्यान देगा तो ही उसको समझ में आएगा otherwise उसको समझ में नहीं आएगा तो इस non-verbal communication की effectiveness receiver के ध्यान देने के उपर या उसके attentiveness के उपर डिपेंड करते हैं So that is you can say non-verbal communication का introduction meaning as well as उसकी characteristics अब इसके बार यह जैसे मैंने आपको कहा है page number 79 onwards मिल जाएगा इदर non-verbal communication का introduction है और आपको characteristics मिलेगा page number 80 और 80 इसके बाद स्टार्ट होता है forms of non-verbal communication इस forms of non-verbal communication में अलग-अलग प्रकार है अलग-अलग forms है जैसे कि अगर आपको idea दे दू body language है posture है posture की अलावा gestures याने के इशारे इसके अलावा expressions में facial expressions हैं ठीक है dress and grooming dress and grooming का मतलब हम किस तरह से तयार होते हैं कैसे हम कपड़े पहनते हैं किस type के हम कपड़े पहनते हैं ये भी बहुत कुछ कहता है सामने वाले को space and proximics का मतलब होता है जगा या नस्दी की और ये जगा और नस्दी की के जरीए भी बहुत कुछ communicate किया जा सकता है silence कुछ न कहना अगर मेरा आपसे जगड़ा हो जाए और मैं आपसे बात नहीं करता हूँ I remain silent आप मुझसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं बट मैं आपको जवाब नहीं देता हूँ वो silence भी communicate करने का एक तरीका है याने के जब आपके कुछ कहने पर भी मैं खामोश हूँ याने के मैं आपसे नाराज हूँ सो silence के जरीए भी बहुत कुछ कहा जा सकता है auditory signals याने के कानों से सुनने वाले signals sound है जिसमें गाड़ी के द्वारा या train के द्वारा बजाया गया on है घड़ी का अलाम है, school की घंटी है auditory signals, visuals याने के जो दिखाई देता है इन सब के उपर हम discuss करेंगे in the next lecture simple है, आसान है next lecture में हम इन सब को cover कर लेंगे फिर एक office etiquettes जो बच जाएगा that will be doing in the further lecture तब तक के लिए आप सब को advance में दिवाले की बहुत बहुत शुब कामनाएं और साथ साथ में एक advice है घर पर रहें, सुरक्षित रहें good bye, take care झाले के लेड़ोगे नह करेंगे झाले किक लाएगे जाएगे